नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रकाश और आप सभी को यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे polygon tool, star tool और Spiral tool का यूजेस के बारे में। तो चलिए अपन वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं इन तीनों टूल का यूजेस के बारे में। सबसे पहले तो टूल बॉक्स में जाएंगे और यहाँ पर आपको सिंबल दिख रहा है पॉलीगॉन का, कर्सर को लेके आएंगे तो यहाँ पर आपको टेक्स्ट भी दिखाई दे रहा होगा। अभी इसका शॉर्टकट वाई है और ये छोटा वाला आइकन में क्लिक करेंगे तो ढेर सारा टूल यहाँ पर आपको दिखने को मिलेगा। मैं बात कर रहा हूँ polygon tool, star tool और Spiral tool. इसका शॉर्टकट ए है। कीबोर्ड में से डायरेक्ट इस टूल को सिलेक्शन कर सकते हैं। जिनको आता है इन सारे टूल के बारे में तो वीडियो को स्किप कर लीजिए और जिनको नहीं आता है आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। सभी टूल को एक एक करके हम लोग समझते हैं इन वीडियो में और इसका प्रॉपर्टीज को भी समझते हैं। तो चलिए अपन नेक्स्ट बात करते हैं। मैंने polygon tool को सिलेक्ट कर लिया, कर्सर पॉइंटर आपको दिखाई दे रहा होगा, सिलेक्शन हो चुका है। कंट्रोल के साथ में मैं ड्रैग कर रहा हूँ इस तरीका से, ठीक है। बिना कंट्रोल के साथ में भी आप ड्रैग कर सकते हैं, पर ये परफेक्ट नहीं बनेगा, ठीक है। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया और ये ड्रैग करके मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और इसका आउटलाइन को यहाँ से आप इंक्रीज भी कर सकते हैं और इसका जो यहाँ पर लाइन स्टाइल है इसको भी यूज कर सकते हैं, इसमें कलर भी कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो इतना आप कर सकते हैं। तो चलिए इतना समझ में आ गया, मैं इसको सेलेक्ट करके हटा देता हूँ। वापस इसके बारे में हम बात करेंगे, पर नेक्स्ट वाला टूल के बारे में हम बात कर लेते हैं। ये Star tool, ठीक है, मैंने ड्रैग कर लिया कंट्रोल के साथ में इस तरीके से। माउस का लेफ्ट बटन को प्रेस करते हुए ड्रैग करना है। आउटलाइन को यहाँ से मैं इंक्रीज कर लेता हूँ एट, ठीक है। तो अब इसका प्रॉपर्टीज के बारे में हम बात करते हैं। एक तो जैसे कि प्रीवियस वाला वीडियो में मैंने बात किया था, यहाँ पर सेम वैसे ही है। नया में यहाँ पर आपको तीन चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ये आपको स्टार और ये कम्प्लेक्स स्टार और ये पॉइंट और साइड, ठीक है। ये चाहे तो आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से, और यहाँ से आप इसको इसका दूसरा डिजाइन भी, दूसरा रूप भी दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अभी फ़िलहाल फाइव था ये, ठीक है। तो यहाँ से आप बढ़ाएंगे इस तरह से सिक्स सेवन एट नाइन, यानी कि आप ट्वेंटी भी कर सकते हो इस तरीके से करके देख लीजिए। रेड कर देता हूँ कलर इस तरह से, और यहाँ पर आप इसका आउटलाइन स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं इस तरह से। ज़्यादा बड़ा बड़ा हो गया तो मैं फोर कर देता हूँ इस तरीके से, ये बनेगा, ठीक है। तो मैं फ़िलहाल स्टार का बात कर रहा हूँ तो स्टार ही बना देता हूँ, इसको फाइव डाल देता हूँ, इंटर प्रेस किया, इस तरीके से बनेगा। और भी बहुत कुछ इसका अलग अलग डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। तो वापस मैं सेलेक्ट करूँगा ये polygon tool, ठीक है। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया और ड्रैग कर लिया और इसका आउटलाइन को मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से। अब इस वाले ऑब्जेक्ट से यानी कि polygon tool से अपन क्या क्या कर सकते हैं। यहाँ से आप घटाएंगे तो इस तरीके से ट्रायंगल बनेगा, और यहाँ से बढ़ाएंगे फोर तो ये स्क्वायर बनेगा, और भी बढ़ाएंगे तो ये बन गया पॉलीगॉन, और भी बढ़ाएंगे तो इस तरीके से षष्टकोण। इसी तरह से आप अपने ज़रूरत के मुताबिक आप बढ़ा सकते हैं इस तरह से, ठीक है। ये तो समझ में आ गया। अब इसमें भी कलर कर सकते हैं, इस तरह से मैंने कलर कर दिया, रेड ही क्यों, दूसरा कलर भी कर सकते हैं। चलिए अब अपन क्या करेंगे, मैं यहाँ से मैं क्या करूँगा, फाइव ही डाल दूँगा। मान के चलिए आपको ये वाला ऑब्जेक्ट से इस तरह का स्टार बनाना हो तो करेंगे क्या, यहाँ से शेप टूल ले लीजिए, ठीक है, मैंने ले लिया। और यहाँ पर नोड आपको मिलेगा, इसको सेलेक्ट करेंगे तो, और यहाँ पर पकड़ना है, कंट्रोल के साथ में ड्रैग करेंगे इस तरीके से, इस प्रकार से बन गया स्टार, ठीक है। यदि यहाँ पर आपको सीधा ना लगे तो आप एक काम करिए, यहाँ से आप फ्री हैंड टूल ले लीजिए और यहाँ पर लाइन बनाइए इस कोना से इस कोना। अभी इसको सेलेक्ट करिए, शेप टूल लीजिए और यहाँ से मिल जाना है नोड, पकड़ना है और जैसे मैंने बताया इस तरीके से ड्रा करना है, यहाँ तक बन गया। और इसका लाइन स्टाइल को यहाँ से चेंज कर दीजिए और यहाँ से थोड़ा सा काम कर देना है, इस तरह से सेम टू सेम बन गया। तो इस प्रकार से, और इस वाले लाइन को आप अभी हटा सकते हैं ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप विभिन्न प्रकार का डिजाइन इस टूल के माध्यम से क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, जैसे कि मैं ट्वेंटी कर देता हूँ तो इस तरीके से बनेगा। इसको भी आप यहाँ से आप ट्वेंटी करेंगे तो भी सेम बनेगा इस तरह से, ठीक है। तो ये भी बात समझ में आ गया, मैं इसको हटा रहा हूँ। नेक्स्ट टूल के बारे में हम बात करते हैं। यहाँ सेलेक्ट करेंगे, ये Spiral tool सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल के साथ में ड्रैग करिए, चाहे तो बिना कंट्रोल के साथ में ड्रैग करेंगे, आपके ऊपर है, ठीक है। इस तरीके से चलिए इसका आउटलाइन को मैं यहाँ से इंक्रीज कर लेता हूँ, एट करूँगा, ठीक है। इसमें आप लेफ्ट क्लिक करके कलर नहीं कर सकते हैं, इसमें राइट क्लिक करना होगा। रीजन इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। आप कहाँ से कन्वर्ट करेंगे, यहाँ से ऑब्जेक्ट में जाइए और यहाँ से आप कर सकते हैं ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट, या तो आप कंट्रोल शिफ्ट क्यू कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो हम एक चीज़ यहाँ पर बात कर लेते हैं, इसको मैं इधर कर लेता हूँ। इस तरीका का ऑब्जेक्ट हम दूसरा वाला टूल से बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, हम बना सकते हैं, उसको भी सिमिलर है इसलिए मैं बता रहा हूँ, हालांकि मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो फ्री हैंड टूल्स से मैं यहाँ पर एक लाइन बनाता हूँ, छोटा वाला इस तरह से, ठीक है, बिल्कुल छोटा बना दिया वर्टिकल, आपको दिखाई दे रहा होगा। अब अपन क्या करेंगे, यहाँ सेव टूल में जाएंगे, यहाँ पर इस आइकन में क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको मिलना है ट्वेरल टूल, इसको सेलेक्ट करेंगे। और ये साइज बहुत बड़ा लग रहा है, यानी कि यहाँ पर हंड्रेड एम एम दिया हुआ है, ठीक है, इसीलिए इतना बड़ा लग रहा है। आप चाहे तो काम कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं इसी में काम करता हूँ। ये ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है, यानी कि लाइन को, और यहाँ पर थोड़ा देर के लिए क्लिक करके रखेंगे तो क्या होता है आप देख लीजिए, इस तरीका का बस हो गया। ये यहाँ से मोटा कर लेता हूँ, एड करूँगा, कहाँ आया तो नहीं, आ जाएगा। चलिए वापस मैं कर रहा हूँ इस तरह से, और इसको मैं बढ़ा देता हूँ इस तरह से शिफ्ट के साथ में। ये आपको एक चीज़ दिखाई दे रहा होगा, मैं इसको इधर कर लेता हूँ, ये उल्टा लग रहा होगा आपको, ये तो इधर से घुमा हुआ है, ये इधर से घूम रहा है, तो कोई बात नहीं, ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से इसको इधर घुमा देंगे और इधर करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा, ठीक है, दोनों इस तरीक़ा से। तो इस तरीक़ा से ये काम करता है ये टूल, सेम ऐसे ही हम बना दिया ये लाइन टूल से, यानी कि फ्री हैंड लाइन टूल से और ट्विरल टूल का यूज करके, ठीक है। तो ये भी आपको बात समझ में आ गया। तो अब इन सारे ऑब्जेक्ट को, यानी कि आप किस रूप में आप बनाना चाहते हैं डिजाइन, उस रूप से आप डिजाइन कर लीजिए, सिंपल, ठीक है। शायद आपको पूरा बात समझ में आ गया होगा या तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए ताकि इसमें आप परफेक्ट बनते जाइए और नया नया डिजाइन क्रिएट करिए। तो हम नेक्स्ट वाला वीडियो में नेक्स्ट टूल के साथ में मिलते हैं। आज के लिए इतना ही और thank you so much for watching this video.